सरकार हाइना के ग्रुप ने उसके गांव पर हमला करके गांव वालों को बंदी बना लिया है और वो खुद भी हाइना से अपनी जान बचाकर भागते हुए जंगल में आ गया। इसके बाद सावा एंगी से पूछता है कि आखिर अब तुम सफेद भेड़िया हमारे गांव की हिफाजत क्यों नहीं करते? इस पर एंगी उसे बताता है कि अब वो सिर्फ अकेला ही सफेद भेड़िया बचा है, लेकिन वो किसी ऐसे को जानता है जो उसकी मदद कर सकता है। इसके बाद एंगी सावा को दूर एक पहाड़ी दिखाते हुए बताता है कि उस पहाड़ी पर एक जादूगरनी रहती है जो उनकी मदद कर सकती है और साथ ही वहाँ एक ऐसा योद्धा भी रहता है जो गाँव को बचाने में उसकी मदद कर सकता है। सावा ये जानकर बहुत खुश होता है, लेकिन एंगी उसे समझाता है कि उस पहाड़ी तक जाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि पहाड़ी तक जाने के रास्ते में तीन सिरों वाले मंकी क्वीन का इलाका पड़ता है जो काफी ज्यादा खतरनाक है, और क्योंकि पहाड़ी पर रहने वाली जादूगरनी ने ही अपनी मैजिकल पावर की मदद से उस मंकी क्वीन के तीन सर कर दिए थे, इसीलिए मंकी क्वीन ने पहाड़ी तक जाने के सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। अब सावा एंगी के साथ पहाड़ी के रास्ते पर निकल पड़ता है। रास्ते में उन्हें एक पिंक।